पूरे दीन और साम साथ बज़ कर दस मिनट तक लगी रहेगी तत पस्चात नौमी तिथी प्रारंब हो जाएगी चंदर्मा रोहिडी नक्षतर में साम आठ बज़े तक चलते रहेंगे तत पस्चात मुरिक शिरा नक्षतर में प्रवेश कर जाएंगे रोहिडी नक्षतर के नक्षतर स्वामी चंदर्देव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर, धार्मिक, मेधावी, धनी और सौमे सोभाव वाले होते हैं ऐसे जातक प्राकृतिक सौंदर के प्रेमी, संगीत, नाटक और कला में अभिरूची वाले, सारवजनिक उत्सवों में भाग लेने वाले, सामाजिक मानपतिष्था के इच्छुक, सुद्ध हिर्दय वाले, औरोपकारी, इमानदार और उच्च अभिलासी होते हैं ज़ि सहयोगी लगन रहा, चंदरमा और सुक्र की स्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे, चंदरमा आज पूरे दिन ब्रिश रासी में ही चलते रहेंगे, जिसके राशी स्वामी सुक्र देव हैं आज बुद्ध का रासी परिवर्तन करक से सिंह रासी में हो चुका है, अब बुद्ध की यूती सूर्य के साथ सिंह रासी में बनी रहेगी यह बुधादित्य योग बुध्ध और सूर्य के सहयोगी राशियों के लिए लावदायक माना जाएगा बुध्ध और सूर्य जीन जीन जात्कों के कारग्रह होंगे उन्हें उनकी महादसा की अनुसार सुभत्य की प्राप्ति होती रहेगी मेश राशी वाले जात्कों के लिए उच्च के चंद्रमाद दूसरे घर में बैठे हैं धनलाव के इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी और आठिक सहयोग कायम रहेगा वाड़ी की सौमेता और वागपटुता में बिद्धी होगी मानसिक सुकून और माता के स्वास संबंधी मामलों में सुधार का संकेत मिलता है आपकी सकरियता और प्रबल उत्साह की प्रवित्ती हर काम में सफलता दिलाएगी हलाकि कुछ कामों में अनावस्क रुकावट या विबाद की संभावना भी बनती है मगर अधिकारियों के सहयोग और दिडिक्षा सक्ती से आप उसका समाधान निकालने में सफल रहेंगे साजेदारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे और नई कार योजनाओं का विश्तार होगा विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिध्ध होगा और वैवाहिक योजनाएं पलिभूत होगी ब्रिश रासे के राश्ष्वामी सुक्र स्वरासिस्त होकर सष्ठम भाव में ब्रियस्पती के साथ बैठे हैं स्वास संबंधी मामलों में उर्जावान महसूस करेंगे और आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा कारे छेतर में अपनी उर्जा का भरपूर इस्तेमाल जारी रहेगा मगर प्रतिष्ठा और आत्म संबंध को लेकर मन में अंतर दंद बना रहेगा हाला कि अधिकतर मामलों में आपको सफलता भी मिलेगी कुछ रुके हुए काम संबंध होंगे और व्योसाय संबंधी प्रतियोगी भावना विक्सित होगी जो कि कारे छेतर के बिकास में सहायक होगा संतान संबंधी आत्मिश्वास में बिद्धी होगी और बिद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन सही होगी रहेगा शिक्षा प्रत्योगिता में सफल्टा संभावित है और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मित्वन राशे के राशिस्वामी बुद्ध की यूती अब सूरे के साथ सिंग राशी में बनी हुई है मानसिक दबाव खत्म होगा और धन लाव की इस्थिती बनी रहेगी ब्यावसाइक विकास में आपकी सकरात्मक पहल कायम रहेगी जिसका लाव भी आपको मिलता जाएगा नए सरकारी सहयोग मिलेंगे और रुके हुए काम संपन्न होंगे संबंधित मामलों में यात्रा या प्रवास की इस्थिती संभावित है पारिवारिक प्रेरणा आप मिश्वास को बहाने वाला होगा मगर कुछ कारियों में थोड़ा विलंब और खर्च का संकेत भी मिलता है चंद्रमा के स्वयम के नक्षत्र में होने से अधिकतर कारे पूरे होते जाएगे और साजेदारी लावदाय करहेगी संतान सम्मंदी दायित की पूर्ती होगी विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है आपके मेहनत की सार्थक्ता सिद्ध होगी प्रयास जारी रखें करक राशी के राशिश्वामी चंद्रमा एकादस भाव में चल रहे हैं मानसिक दबाव और खर्च की प्रवृत्ती में सुधार होगा आय सम्मंदी मामलों में सहयोग मिलेगा और लाव की इस्थिती बनी रहेगी आपकी प्रतिष्ठा में बृद्धी होगी और नेतित करने की छमता का विकास होगा पारिवारिक प्रिष्ठ भूमी सुखद रहेगी मगर स्वास सम्मंदी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए बुद्ध और सुक्र का राशी परिवर्तन मानसिक आर्थिक और सामाजिक रूप से लावधायक रहेगा हाला कि कारिक छित्र में दिढ़ विश्वास बना रहेगा जो कि आपकी दक्ष्टा को बढ़ाने का काम करेगा अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा मगर विवादित मामलों में सावधानी रखनी चाहिए संतान संबंदी चिंता में सुधार होगा विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा मगर सफलता संभावित है सिंग राशी के राशी स्वामी सूर्य बुद्ध के साथ आपकी राशी पर ही चल रहे हैं और चंद्रमा आपके दसमे घर में चल रहे हैं कारिशेदर में सहयोग बना रहेगा और संबंधित मामलों में निवेश संभावित है ब्यावसाई क्रिया सीलता में मदद मिलेगी और नई कारियोजनाव के दिस्तार में अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा रुकि हुई आर्थिक योजनाएं फलिभूत होंगी मगर सानी के पंचम भाव में होने से कुछ मामलों में आपकी सार्थक पहल कमजोर पढ़ सकती है मगर संतान संबंदी सहुलियतें बनी रहेंगी विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता की उमीद बनती है कन्याराशी के राशिश्वामी बुद्ध सूरे के साथ एकादश भाव में चल रहे है और बिष राशी में चंद्रमा भाग भाव में चल रहे है आथिक मामलों में सहयोग बना रहेगा और भाग वस कुछ काम अच्छे होंगे नई कारियोजनाव के लिए सरकारी सहयोग जारी है मगर कुछ मामलों में सावधानी अप्यक्षित है मित्र वा सहयोगियों से भी आठिक राव की उमीद बनती है साजेदारी के नए प्रस्पाव सामने आएंगे जिन्हें लागू करने में सफल रहेंगे बुद्ध का आपकी राशी से बारहवे चलना ब्यापारिक उतार चड़ाओ का संकेत देता है संतान संबंदी चिंता आज लगी रहेगी विद्यात्यों को सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है और वयवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे तुला राशी के राश स्वामी सुक्र ब्रिहस्पत्ति के साथ आपकी राशी पर ही बैठे हैं और चंद्रमा आठवे घर में ब्रिश राशी में चल रहे हैं कारेशेद में रचनात्मक पहल में कमी का अंदेशा बनता है नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मगर आपकी कार्योजनाएं बाधित हो सकती है विचारों का अंतरदंद मन में पैदा होना और अंचाही यात्राओं का संकेत भी मिलता है विवादित मामलों का निव्टारा आज के लिए उचित नहीं होगा नई कार्योजनाएं लावधायक रहेंगी हलाकि शासन सप्तावा धिकारियों का सहयोग बना रहेगा आठिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा संतान संबंधी दायूत की पूर्ती होगी और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा साथ ही स्वास संबंधी सावधानी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश राशी के राश्ष्वामी मंगल उच्च के होकर पराकरम भाव में केतु के साथ हैं और चंद्रमा उच्च के होकर साथें चल रहे हैं रुके हुए काम संपन्ध होंगे और आत्मिश्वास में विद्धी होगी साजेदारी सफल रहेगी सरकारी कामकाज में सहयोग और प्रिणा मिलती रहेगी चंद्रमा पर केतु की नवम दिष्टी पढ़ने से अनावस्षक व्यगरता घवराहत और व्यावारिक तोर पर गलत फाहमी के सिकार हो सकते हैं मकर कारे चमता और दिष्ट्छा सकती में सुधार की प्रक्रिया जारी रहेगी और कारी और जनाव में आपके रचनात्मों प्रयास सार्थक होंगे नीजी सम्मन प्रगाड होंगे और वयवाहिक मामनों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें धनु रासे के राश स्वामी गुरू तुला राशी में ग्यारहमे भाव में सुक्र के साथ हैं और चंद्रमा ब्रिष राशी में छठमें भाव में चल रहे हैं उर्जा अस्तर में कमी आत्मी स्वास और दिड़ चा सकती में गिरावट का अंदेशा बनता है मगर मन में नकारात्मक भावनाओं के सार साथ हैकांत प्रियता और सांत महाल में रहने की प्रवृत्ती में विकास होगा स्वास पर अनावस्यक धन खर्च की स्थिती सामने आ सकती है हलाकि कार्योजनाएं पूरूवर्थ चलती रहेंगी और आर्थिक लाव की स्थिती मन मुताबिक बनी रहेगी नई कार्योजनाएं भी सामिल हो सकती है हलाकि रशनात्मक प्रियासों में मदद मिलेगी बारहमे भाव में वक्री होकर बैठे हैं और चंद्रमा पांचमे भाव में चल रहे हैं। समभावित है। Şावधानिया रखनी चाहिए। नीजी संबन प्रगार होंगे। विध्याथिजियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा। अध्यान अध्यापन में अपने प्रयास जारी रखें और सामाजिक कारे। में शामिल होने का मौका मिलेगा कुम्भ राशी के राश श्वामी सनी 11 भाव में बैठे हैं चंद्रमा चौथे भाव में 20 राशी में चल रहा है स्वास संबंदी समस्याओं में कमी आएगी मगर चंद्रमा पर केतु की द्रिष्टी से मानसी कस्तर प्रभावित होगा और कामों में रुकावट संभव है हाला कि नीजी सुक संपत्ती में बिद्धी होगी और वैवाहिक मामलों में चल रहे प्रयास सफल होंगे मगर कारे छेतर में उतार चड़ाव संभावित है पहले की चली आ रही यो अजनाव में रुकावट या वाद विबात की संभावना भी बनती है मगर अधिकारियों का सहीयोग जारी रहेगा आर्थिक लाव की इस्थिती मन मुताबिक बनी रहेगी पारिवारिक दायत की पूर्ती होंगी और विद्यात्यों के लिए आज का दिन सहीयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता की संभावना बनती है प्रयास जारी रहेगा मीन राशी के राशी स्वामी द्रियस्पती आठ्वे भाव में सुक्र के साथ बैठ है और चंद्रमा तीसरे भाव में चल रहे है प्रयासों का दौर जारी रहेगा मगर दिढ़ विश्वास और साथक पहल में कमी की संभावना बनती है हाला कि चंद्रमा उच्चे के हैं और पराकरम भाव में चल रहे हैं आपके थोड़े से प्रयास से रुखते हुए काम बन सकते हैं मगर सावधानी भी अत्रेक्चित है योजनाओं की गती धीमी हो सकती है हाला कि आर्थिक लाव में सहयोग बना रहेगा और नई कार योजनाओं के लिए समय अनकूल है नीजी जिम्मेदारी बढ़ेगी और निवेश लावकारी रहेगा संतान संबंदी चिंताओं में कमी आएगी मगर स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान नहें अध्यान अध्यापन में सहयोग जारी रहेगा और वैवाहिक मामले फलिभूत होंगी आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए